Welcome to our channel novel by Husny Kanwal. अस्सलाम वालेकुम लिसनर, मैं हूं आपकी होस्ट लाइबा सुमैर और मैं हाजिर हुई हूं Husny Kanwal का बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और रोमांटिक सा novel इंतिखाब की एपिसोड एट लेकर। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। डॉक्टर, रामीन कैसी है? अभी वो दोनों बातें कर ही रहे थे कि डॉक्टर ऑपरेशन थिएटर से बाहर निकले। ज़ावियार तेज़ी से खड़े होकर बेताबी से इस्तिफसार करने लगा। She is out of danger now, but sir पर काफ़ी गहरी चोट आई है। इस वक्त इनके लिए किसी भी तरह का स्ट्रेस स्ट्रेस लेना ख़तरनाक हो सकता है, इसलिए इन्हें दवाओं के ज़रिए ज़हनी सुकून में रखा जाएगा। साथ साथ हाथ पाँव पर भी चोटें आई हैं, मगर कोई सीरियस इंजरी नहीं है। मैं इसे घर ले जाना चाहता हूँ, मगर हॉस्पिटल में इनकी अच्छी देखभाल हो सकती है। डॉक्टर एहतजाजन गोया हुए। डॉक्टर, इसने अपना रिलीजन चेंज किया है, जिसकी वजह से इसकी फैमिली ही इसकी दुश्मन बन गई है। इसका यहाँ रहना सेफ़ नहीं। आप प्लीज़ इसे मेरे साथ घर जाने की इजाज़त दे दें। डॉक्टर ने ज़ावियार ने डॉक्टर को रामीन का असल मसला बयान कर दिया था। ओ, तो आप पेशेंट के कौन हैं? डॉक्टर ने तजस्सुस से इस्तिफसार किया। ये हस्बैंड है, वो बूढ़ी खातून तेज़ी से जवाबदा हुई। इनके झूठ पर ज़ावियार हैरत से इनका चेहरा देखने लगा। आपको पुलिस कंप्लेन करनी चाहिए। डॉक्टर, मुझे नहीं पता इसके साथ क्या हुआ है। मैं पुलिस को क्या बयान दूंगा? वो ठीक हो जाए तो मैं इसे ख़ुद पुलिस स्टेशन ले जाऊंगा। ज़ावियार की बात पर डॉक्टर इस बात में सर हिलाने लगे। ओके, आप घर ले जाएं, मगर एक नर्स का इनके साथ होना ज़रूरी है। आप फ़िक्र न करें, ज़ावियार ने डॉक्टर को एतमाद में लिया। डॉक्टर के जाते ही ज़ावियार इस बूढ़ी खातून के गले लगकर खुश होने लगा। ओ बॉय, वो खातून इसकी कमर सहलाते हुए मुस्कुरा कर बोली, मान लो मोहब्बत है तुम्हारी, वरना उसके लिए इतना खुश नहीं हो रहे होते। ज़ावियार ने खुशी के मारे इस बूढ़ी खातून को मजबूती से हिसार में लेकर हवा में बुलंद कर दिया था। इनकी बात सुनते ही वो फ़क़त मुस्कुरा दिया। ज़ावियार के इसे घर लाते ही घर की सारी ख़वातीन मुलाजिम माँ हदीद और इसकी वाइफ रामीन को देखने ज़ावियार के कमरे में आए। तुम्हारी विच तो वाकई बहुत खूबसूरत है ज़ावियार, हदीद की वाइफ तारीफ़ी कलमात अदा किए बगैर ना रह सकी। आज वो बहुत खुशगवार मूड में था। सबके तारीफ़ी कलमात मुस्कुराते हुए सुनता रहा। तुम इसे घर ले आए? हदीद रामीन की हालत देख ज़ावियार पर बिगड़ा। वो मज़ीद कुछ बोलता इससे कबल ज़ावियार तेज़ी से बोला, शुक्र करें सिर्फ रामीन को उठाकर घर लाया हूँ, वरना इतनी ताकत रखता हूँ कि जिन्होंने रामीन की ये हालत की है इन्हें अस्पताल के बिस्तर पर लिटा कर आता। हदीद ने पहली बार इसकी आंखों में खून उतरते देखा था। अगर तुम इसे नफ़रत कहते हो तो मैं दुआ करूँगी खुदा ऐसी नफ़रत करने वाला सबको दे। हदीद की वाइफ मुस्कुराते हुए बोली। इनके लहजे में अश नुमाया था।
वाह वाह, विच तो बहुत खूबसूरत होती हैं। वाह वाह, विच तो बहुत खूबसूरत होती हैं, मिशराज ने अपने नन्हे हाथ से रामीन के हाथ को मिस करते हुए चमकदार आंखों के साथ कहा। नहीं, सारी नहीं होती, ये स्पेशल वाली ढूंढ कर लाए हैं तुम्हारे चाचू, हदीद ज़ावियार को घूरते हुए बोला, जिस पर वो मुस्कुराने लगा। हाय, मैंने इतनी खूबसूरत लड़की पहले कभी नहीं देखी, एक मुलाजिमा सताइशी निगाहें इसके वजूद पर डाले बेसाख्ता बोली। रामीन को तो खबर भी नहीं होगी कि ज़ावियार ने इसे विच के नाम से अपने घर में कितना मशहूर कर रखा है। चलो अब नज़र न लगा देना मेरी देवरानी को, हदीद की वाइफ कहते ही ज़ावियार को बुरी तरह धांस ज़ावियार को बुरी तरह धांस लग गई थी, जिस पर हदीद इसकी कमर सहलाने लगा। क्या हो गया अचानक? भाभी आप कुछ ज़्यादा ही फास्ट जा रही हैं, सांस बहाल होते ही इसने भाभी को देख टोकते हुए कहा, जिस पर वो मुस्कुराने लगी। ज़ावियार, इसके घर वाले हम पर किडनैपिंग का केस कर सकते हैं। तुम्हें अस्पताल में छोड़कर आना चाहिए था इसे। तुम्हारी ये बेवकूफ़ियाँ हमारी इज्जत पर बन जाएंगी। तुम समझ क्यों नहीं रहे हो? सबके कमरे से जाने के बाद हदीद एक बार फिर इसे मामले की नज़ाकत समझाने की कोशिश कर रहा था। समझ आप नहीं रहे ब्रो, मैं इसे मरने के लिए नहीं छोड़ सकता था, वो कतई अंदाज में गोया हुआ। ज़ावियार, इस लड़की के घर वाले इसके साथ कैसा सलूक कर रहे हैं ये उसका मसला है, तुम्हारा नहीं। तुमने इंसानियत दिखाते हुए इसे अस्पताल तक पहुंचा दिया, ये काफ़ी था। इसे घर लाने की ज़रूरत नहीं थी। तुम इसे अभी के अभी वापस अस्पताल छोड़कर आओ। अस्पताल का जो भी खर्चा होगा वो हम उठा लेंगे, मगर ये लड़की घर में नहीं रहेगी, हदीद ने नहायत सख्त लहजे में कहा। ब्रो, मुझे आपसे इन बातों की उम्मीद नहीं थी, वो अफसुर्दगी से गोया हुआ। ज़ावियार, तुम समझ क्यों नहीं रहे हो? ये कोई मार्केट से गुड़िया उठाकर नहीं ले आए हो तुम, जो मैं तुम्हें घर पर रखने दूं। ये एक क्रिश्चियन लड़की है, थाईलैंड की बाशिंदा। इसके घर वाले हम पर केस कर सकते हैं। वो अभी जताते हुए बोल ही रहा था कि ज़ावियार बीच में बात काटते हुए बोला, वो क्रिश्चियन नहीं है, वो मुस्लिम है। इसके घर वाले इसे मज़हब बदलने की वजह से ही इतना टॉर्चर कर रहे हैं। डैड और आप ही कहते थे ना, अब अगर हम अपनों की मदद नहीं करेंगे तो कौन करेगा? जैसे भाभी को तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत थी वैसे रामीन को भी है। ज़ावियार, रामीन अहमदी नहीं है, हम इसे मुसलमान नहीं मानते, हदीद कतई अंदाज में बोला। मैं ये सब नहीं जानता, मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि मैंने ही इससे कहा था वो मुस्लिम हो जाए, मैं इससे शादी कर लूँगा। अब मैं इसे इस तरह बीच मैदान में मरने के लिए नहीं छोड़ सकता। ज़ावियार, तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है। डैड के जर्मनी से वापस आने से पहले पहले इस लड़की को इसके घर पहुंचाओ। हमारा रामीन जैसे लोगों से कोई ताल्लुक नहीं, हदीद गुस्से से कहता हुआ कमरे से बाहर चला गया।
ज़ावियार ने इसके जाते ही ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया, जैसे सारा गुस्सा बेजान दरवाजे पर उतारा हो। रामीन की खातिर वो हदीद तक से लड़ गया था। अब अगला सीन, वो इसके कमरे में थी, बिल्कुल उसके सामने, बेजान सी गुड़िया की मानिंद। वो इतनी पास थी, मगर इसके बावजूद एक सेकंड के करोड़वें हिस्से में भी कोई गलत ख्याल जहन में दूर दूर तक नहीं आया। जल्दी ठीक हो जाओ विच, प्लीज़, वो सोफे पर बैठा उसके बेसुध से जिस्म पर नजरें जमाए आहिस्ता से कहने लगा। दो दिन से वो इसके कमरे में थी, मगर एक बार भी इसे छूने की कोशिश नहीं की। बेड के साइड टेबल के पास भी सिर्फ काम से जाता। तीन दिन बाद इसने आंखें खोली थी, तब मिशराज इसके बराबर में बैठा था। चाचू, विच ने आंखें खोली हैं। ज़ावियार इस वक्त सोफे पर बैठा अपने लैपटॉप पर काम में मगन था। जब मिशराज का जुमला सुन तेज़ी से लैपटॉप मेज़ पर रखकर बेड की जानिब आया। लेटी रहो, मैं नर्स को बुलाता हूँ। रामू रामीन उठने की कोशिश करने लगी, मगर इसका सर चकरा रहा था। ज़ावियार बड़े नर्म लहजे में कहकर नर्स को बुलाने गया। नर्स के आने से पहले पहले वो दोबारा गनूदगी में चली गई थी। दो तीन दिन तक वो इसी तरह एक दो सानिये के लिए आंख खोलती और फिर वापस सो जाती। मिशराज ज़्यादातर इसके पास ही लेटकर सेल में कभी कभी गेम खेलता तो कभी कार्टून देखता। वो जब भी आंखें खोलती मिशराज यही ऐलान करता, चाचू विच ने आंखें खोली हैं। रामीन हर बार यही एक जुमला सुनती थी। डॉक्टर, डॉक्टर। इसे मुकम्मल होश आया तो इसने खुद को एक बेड पर पाया। अपने इर्द गिर्द चारों तरफ अंधेरा देख वो घबरा गई थी, इसलिए डॉक्टर डॉक्टर पुकारने लगी। ज़ावियार सोफे पर सो रहा था जब रामीन की आवाज़ें इसके कानों की समात से टकराईं। सब ठीक है, वो मिशराज को आदत है लाइट ऑफ करके सोने की। ज़ावियार ने तेज़ी से लाइट ऑन करते हुए उस हुस्न सरापा को देख कर कहा जो घबराई हुई निगाहों से इसके वजूद को तक रही थी। मैं विच नहीं हूँ, इसके मासूमियत से कहते ही ज़ावियार मुस्कुरा दिया। कैसा महसूस कर रही हो अब? ज़ावियार के सवाल पर वो अपनी कमर पकड़ने लगी। कमर में बहुत दर्द हो रहा है मेरी। ठीक हो जाएगा, कल डॉक्टर को अपनी सारी कंडीशन बता देना, वो इसी के मुताबिक आगे का ट्रीटमेंट करेंगे। ज़ावियार जग से पानी ग्लास में भरते हुए इसकी जानिब बढ़ाते हुए बोला। हम्म, ये बच्चा कौन है जो मुझे विच कहता है? रामीन के सवाल पर वो अपनी आंखें मीचने लगा। वो इसे क्या बताता कि सिर्फ वो बच्चा ही नहीं, इस घर का हर एक फ़र्द, माँ, मुलाजमीन इसे विच के नाम से ही जानते हैं। मेरे बड़े भाई का बेटा है। ज़ावियार रामीन के बराबर में सोए हुए मिशराज को देख कहने लगा। डॉक्टर आपने सिखाया है इसे मुझे विच कहना? वो रोतू सा मुंह बनाकर पूछने लगी। इसका चेहरा बता रहा था वो रोना शुरू करने वाली है। नहीं नहीं, वो कार्टून देखते हुए बोलता है। कार्टून में एक किरदार है, उसका नाम है रामीन विच। वो बच्चा है तो इसे लगा तुम्हारा भी पूरा नाम यही है। ज़ावियार बात बनाने की नाकाम कोशिश करने लगा। ज़ावियार को ज़रा भी अंदाज़ा ना था कि इसका रामीन को विच कहना एक दिन इस तरह गले पड़ेगा। ओ, मगर ये नाम तो आपने ही मेरा रखा था। उसके कहते ही ज़ावियार का दिल चाहा अपना सर दीवार से फोड़ ले। वो ये बात कैसे भूल गया था कि रामीन का नाम उसी ने रखा था।
तो आपने एक विच के किरदार पर मेरा नाम रखा था? उसके अगले सवाल पर ज़ावियार अपनी पेशानी मसलने लगा। देखो, अभी आराम करो, हम सुबह बात करेंगे। मुझे वैसे भी बहुत नींद आ रही है। ज़ावियार ने इस लम्हे भागने को ही गनीमत जाना। वैसे तुम इस जंगल में कैसे पहुंची? ज़ावियार सोफे पर बैठकर इसे देखते हुए तजस्सुस से पूछने लगा। बार्क मेरे कमरे में आ गया था रिलेशनशिप बढ़ाने। अभी वो बोल ही रही थी कि ज़ावियार तेज़ी से आग बगोला होकर बोला, तो तुम शटअप की कॉल देती, साफ कहती इंटरेस्ट नहीं है तुम्हें इससे रिलेशनशिप बढ़ाने में। तो आपको लगता है मैंने नहीं कहा होगा? वो एहतजाजन बोली। सख्ती से नहीं कहा होगा। तुम्हारी आवाज़ की नरमी इसे हौसला दे रही होगी। मैंने सख्ती से ही कहा था, मगर एक बेवकूफ़ की वजह से मेरी अंगूठी गायब थी, जिसकी वजह से बार्क को यकीन था मैं भागने वाली हूँ। रामीन की जुर्रत पर वो इसे घूर कर देखने लगा। तुम्हारे यहाँ अपने मोहसिन को बेवकूफ़ कहते हैं? ज़ावियार जज्बत होकर इस्तफसार करने लगा। नहीं, हमारे यहाँ कम अकल को बेवकूफ़ कहते हैं। उसके जवाब पर ज़ावियार अपने होंठ चबाने लगा। वो लड़की इसका ब्लड प्रेशर हाई कर रही थी। ज़ावियार इसे खा जाने वाली निगाह से घूर रहा था, मगर रामीन इसकी निगाहों को मुकम्मल इग्नोर करते हुए सामने दीवार पर लगी घड़ी देखने लगी। रात के तीन बजने वाले हैं, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? इसके सवाल पर ज़ावियार उलझा। क्या मतलब? मैं समझा नहीं। मतलब आप अपने कमरे में जाएं, ये मेरा ही कमरा है, वो खासा जताते हुए बोला। मगर अभी तो मैं यहाँ हूँ ना, वो मासूमियत से बोली। क्या मतलब है कि तुम यहाँ हो? वो अभी भी समझ नहीं पा रहा था वो क्या कहना चाह रही है। मतलब मैं आपके साथ एक कमरे में नहीं रह सकती। या आप दूसरे कमरे में जाएं या मुझे बता दें, मैं चली जाती हूँ। उफ रामीन, तुम काफ़ी दिनों से मेरे साथ कमरा शेयर कर रही हो, अब अचानक क्या मसला हो गया? वो झिंझलाते हुए बोला। काफ़ी दिनों से? कितने दिन? वो नासमझी से इस्तफसार करने लगी। इसे अंदाज़ा नहीं था वो नौ दस दिनों से दवाइयों के सबब गनूदगी में थी। नौ दस दिनों से? ज़ावियार के कहते ही इसे झटका लगा। इसकी आंखें हैरत के मारे फैलीं। आप झूठ बोल रहे हैं ना? वो बेयकीनी के आलम में थी। मैं क्यों झूठ बोलने लगा? यकीन ना आए तो कैलेंडर देख लो। उसके कहते ही रामीन ने अपना सर पकड़ा। कहाँ है कैलेंडर? मैं देखना चाहती हूँ। वो यकीन नहीं कर पा रही थी, इसलिए तस्दीक करना चाहती थी। ये देखो। उसने अपना सेल में कैलेंडर लगाकर उसकी जानिब सेल बेड पर फेंका। मुझे तो पता भी नहीं चला इतने दिनों से मैं आपके पास हूँ। मेरे पेरेंट्स मुझे ढूंढने नहीं आए? रामीन को दिली दुख पहुंचा था कि इसके मज़हब बदल लेने से इसके अपने वालिदैन इसे ढूंढने तक नहीं आए। ये भी जानने की कोशिश नहीं की कि वो ज़िंदा है या मर गई। उसकी आंखों में तैरते हुए आंसू अब झलकने लगे। अजीब हो तुम, तुम्हें तो शुक्र अदा करना चाहिए कि वो तुम्हें ढूंढने नहीं आए अभी तक, वरना मेरे लिए कितनी मुश्किलात खड़ी हो जाती, तुम सोच भी नहीं सकती।
वो मुझ पर केस कर सकते थे इनकी बेटी को अगवा करने का। तुम तो होश में भी नहीं थी जो बयान देकर मुझे बचा लेती। ज़ावियार उसके रोने पर शदीद झिंझलाहट का शिकार था। इसे गुस्सा आ रहा था उस नादान लड़की पर जो मौके की नज़ाकत को समझने के बजाय अपने वालिदैन की मोहब्बत में आंसू बहा रही थी। मगर वो लड़का था, उसने अपना मज़हब नहीं बदला था। उसे नहीं मालूम कितना मुश्किल होता है ये अमल। एक वक्त इंसान परायों से लड़ सकता है मगर अपनों से नहीं। इंसान वो जंग हार जाता है जिसमें अपने मुकाबले पर उतर आए। वो तो बहुत बहादुर लड़की थी जिसने भूखा प्यासा रहने के बावजूद अपना दीन नहीं छोड़ा था। ना जाने कितने तमाचे खाए थे अपने मुंह पर मगर कलमा <clears throat> न जाने कितने तमाचे खाए थे अपने मुंह पर मगर कलमा हक बुलंद करना ना छोड़ा। जिसे इसकी मर्ज़ी के बगैर मगरिबी लिबास पहना कर हॉल में लाया। जिसे इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ मगरिबी लिबास पहना कर हॉल में लाया गया। वो जिसे इसकी मर्ज़ी के बगैर मगरिबी लिबास पहना कर हॉल में लाया गया। लोग इसे सताइशी निगाहों से देख रहे थे जबकि वो खून के आंसू रो रही थी। अब रोना बंद करो और सो जाओ, ज़ावियार कहते हुए सोफे पर लेटा। माना मैं इतने दिनों से आपके साथ एक कमरा शेयर कर रही हूँ मगर तब मैं होश में नहीं थी। अब मैं आपके साथ एक कमरा शेयर नहीं कर सकती। वो ज़ावियार को सोफे पर लेटता हुआ देख फ़ौरन अपने आंसू बेदर्दी से साफ करते हुए बोली, मेरे घर में तुम्हारे लिए सिर्फ यही कमरा मयस्सर है और मुझे किसी दूसरे कमरे में नींद नहीं आती, इसलिए चुप करके वापस लेट जाओ। ज़ावियार ने लेटे लेटे ही इसकी जानिब करवट ली। इसे सख्ती से हाकिमाना अंदाज में कहकर अपने मुंह पर कंबल ओढ़ लिया। डॉक्टर, मैं आपके साथ एक कमरे में नहीं रह सकती, वो कतई अंदाज में बोली। ठीक है तो उठो, सामने दरवाज़ा है, भाड़ में जाओ मेरी तरफ से। क्योंकि तुम्हारी मोटी अकल में ये बात नहीं आएगी कि इस वक्त सिर्फ मेरी मौजूदगी ही तुम्हें हिफाजत दे सकती है। ब्रो मेरे मुखालिफ सिमत खड़े हैं इस बार और ये बात मुझे खौफजदा कर रही है। वो दांत पीसते हुए गुस्से से उठकर बैठ रामीन के खूबसूरत वजूद पर नजरें डाले भपर कर बोला। रामीन का कादियानी ना होना ज़ावियार के लिए कोई मायने नहीं रखता था, मगर वो वाकिफ़ था हदीद और दारिम साहिब के लिए ये बात बहुत अहमियत की हामिल है। उसे डर था कहीं हदीद दारिम साहब के खौफ से उसकी गैर मौजूदगी में रामीन को उसके घर वालों के हवाले न कर दे। साथ साथ उसे ये भी खौफ लाहिक था कि रामीन के घर वाले इसे ढूंढते हुए ना आ जाएं। वो इस पर रामीन को अगवा करने का केस कर सकते थे या रामीन को वापस अपने साथ ले जा सकते थे। यही सबब था कि वो ऑफिस में अपने बीमार होने की एप्लीकेशन दे चुका था।
जब से वो रामीन को अपने घर लाया था, तब से वो बहुत मोहतात रह रहा था। वो एक बार भी घर से नहीं निकला था। मगर ये सारी बातें वो रामीन को नहीं बता सकता था, क्योंकि डॉक्टर ने साफ कहा था कि इसके लिए स्ट्रेस लेना नुकसानदा हो सकता है। आप मुझ पर गुस्सा क्यों कर रहे हैं? वो रोतू सा चेहरा बनाकर बोली। रामीन के लिए जावियार इसकी आखिरी पनाहगाह था थाईलैंड में। इसके पास डॉक्यूमेंट्स भी नहीं थे कि वो पाकिस्तान जा सके। बहुत मजबूरी की हालत में थी वो। तो और क्या करूं? रात के तीन बजे उठकर तुम शोर मचा रही हो, गुस्सा तो आएगा ना बंदे को। वो अपने गुस्से को ज़ब्त करते हुए नरमी से बोलने की कोशिश कर रहा था। देखो, मुझे कोई शौक नहीं है तुम्हारे साथ एक कमरा शेयर करने का, मगर अभी तुम्हारा मेरे साथ रहना ही तुम्हें महफूज रख सकता है। मैंने ईतान से बात की है, जूलिया कोशिश कर रही है तुम्हारे डॉक्यूमेंट्स बार्क के पास से लाने की। तब तक प्लीज़ मुझ पर थोड़ा सा ट्रस्ट कर लो। इस बार जावियार ने इसे बहुत प्यार और नरमी से अपनी बात समझाने की कोशिश की। इधर देखो, जावियार ये कहते हुए खड़ा हुआ। वो बुक शेल्फ के पास जाकर खड़ा हो गया। रामीन इसे तजस्सुस से देख रही थी। ये देखो। जावियार ने बुक शेल्फ से एक लाल रंग की बुक निकाली और अपना हाथ इस खाली जगह पर मारा। एक लम्हे बाद वो बुक शेल्फ अपनी जगह से खिसकने लगा। रामीन हैरत से इस मंजर को देख रही थी। ये वजह है तुम्हारी मेरे और इस कमरे में रहने की। ये रास्ता है, ये तुम्हें डायरेक्ट घर के पीछे के रास्ते से बाहर निकाल देगा। मैं इसका इस्तेमाल अक्सर करता हूँ। मेरे अलावा इस रास्ते के बारे में सिर्फ ब्रो जानते हैं। कुछ समझ आया? इसके सवाल पर वो असबात में सर हिलाने लगी। जावियार ने दोबारा इसी जगह पर हाथ मारा तो वो दरवाज़ा बंद हो गया। इसने लाल बुक वापस जगह पर रख दी। उम्मीद है अब तुम चुपचाप होकर सो गई सोगी। ये कहता हुआ वो सोफे पर बैठा, मगर इसे याद आया वो सवाल जो इस सारी कन्वर्सेशन में अधूरा रह गया था। तुमने बताया नहीं, तुम जंगल में कैसे पहुंची? जावियार तजस्सुस से इस्तफसार कर रहा था। वो मैंने वॉशरूम की खिड़की से जंप लगाई थी। जावियार को इतने बेवकूफ़ाना जवाब की उम्मीद नहीं थी। व्हाट? तुमने इतनी हाइट से जंप की? मुझे यकीन नहीं आ रहा। क्या मरने का इरादा था? वो दांत पीसते हुए बोला। नहीं, मरने का इरादा नहीं था, सिर्फ अपनी इज्जत बचाना चाहती थी। मुझे और कोई रास्ता नज़र ही नहीं आ रहा था खुद को बाइक से बचाने का। मैं बहुत डर गई थी। वो रूहानसा लहजे में गोया हुई। तुम कभी कभार मुझे लाजवाब कर देती हो। इज्जत बचाने के लिए मौत को गले लगाने चली थी। वाओ, हैरत तो मुझे इस बात पर है कि तुम जिंदा बच गई, वरना जितनी ऊंचाई से तुमने जंप की है तुम मर सकती थी, अपाहिज हो सकती थी। वो अभी गुस्से में बोल ही रहा था कि रामीन ने बात काटते हुए पुर इत्मीनान अंदाज में कहा, मगर ऐसा कुछ हुआ तो नहीं ना? जावियार एक आज़ादाना सोच का मालिक था। वो नहीं समझ सकता था कि एक पाकीज़ा लड़की के लिए इसकी इज्जत क्या मायने रखती है। गलती उसकी भी नहीं, वो रामीन जैसी पाकीज़ा लड़की से मिला भी तो पहली बार है।
वो जिन लड़कियों के बीच रहता था वो मोहब्बत के नाम पर सब लुटा देने वाली होती थीं। वो क्या जाने पाकीज़ा लड़कियाँ कैसी होती हैं। पाकीज़ा लड़कियाँ हर चीज़ पर अपनी इज़्ज़त को फ़ौक़ियत देती हैं, जैसे रामीन ने दी थी। मुझे यकीन था मेरे अल्लाह पर, वो मुझे बचा लेगा। मुझे अभी आलिमा बनना है, दीन की खिदमत करनी है। खुदा ने मुझे बहुत ज़हानत दी है, मैं इस ज़हानत का इस्तेमाल उसके दीन की खिदमत के लिए करना चाहती हूँ। वो नहायत तहम्मुल से ज़ावियार को देख गोया हुई। ज़ावियार ने उसकी बात नहीं सुनी थी। वो दूसरी सोचों में मगन था। हम्म, वो सेल किसका था जिससे तुमने मुझे कॉल की थी? वो गंभीर लहजे में कुछ सोचते हुए इस्तफ़सार कर रहा था। बारिक का। तुमने अपने सेल से क्यों नहीं की? डैड ने मुझे पाकिस्तान से वापस लाते ही सेल छीन लिया था। वो सेल कहाँ है? वो सेल तो मेरे हाथ में था जब मैंने जंप की। उसके बताते ही ज़ावियार ने अंदाज़ा लगा लिया था कि इन लोगों के हाथ अभी तक सेल नहीं लगा है। अगर वो सेल इन लोगों के हाथ लगा होता तो वो मुझ तक बहुत जल्दी पहुंच जाएंगे। ज़ावियार को अपनी फ़िक्र नहीं थी, इसे सिर्फ रामीन की फ़िक्र लाहिक थी। मुझसे निकाह करोगी? इसके अचानक सवाल पर रामीन हैरत से इसे तकने लगी। निकाह? वो बेयकीनी सी कैफियत में बोली। हाँ निकाह। इतना कोई मुश्किल सवाल तो नहीं किया मैंने जो तुम्हें यकीन ही नहीं आ रहा। वो मुंह बसोड़ते हुए बोला। बोलो। इसकी खामोशी ज़ावियार को बेसब्रा कर रही थी। मगर आप मुझसे अचानक निकाह क्यों करना चाहते हैं? मेरे डॉक्यूमेंट्स मिलते ही मैं पाकिस्तान चली जाऊंगी। वो उलझी थी ज़ावियार के निकाह के प्रपोज़ल पर। क्योंकि मैंने तुमसे कहा था, तुम मुस्लिम हो जाओ, मैं तुमसे निकाह कर लूँगा। इसके जवाब पर रामीन की आंखें हैरत से फैलीं। आपको याद है? वो हैरान थी कि ज़ावियार को अपना कौल आज तक याद है। याद तो मुझे और भी बहुत सी चीज़ें हैं, मगर इस वक्त इन्हें इग्नोर करना ही बेहतर है। वो मुफ़ाहिमाना अंदाज़ में तंज़िया गोया हुआ। रामीन समझ गई थी इसका इशारा थप्पड़ और इंतखाब वाली बात पर है। तो क्या मिस रामीन आप मुझसे निकाह करेंगी? इसने दोबारा आंखों में झांकते हुए पूछा। वो सितमगर क्या जाने कितने दिल के तार छिड़े थे उसके एक सवाल से। सोलह साल की उम्र से वो दीवानी थी इसकी। न जाने कितनी बार तहज्जुद में इसे मांगा था। वो कोई ऐसा अपना रोज़ा नहीं जानती थी जिसकी दुआ इसके नाम से शुरू ना हुई हो। ऐसा कौन सा वज़ीफ़ा था जो इसने सुना हो कि इस वज़ीफ़े को पढ़कर दुआ कबूल होती। वो नहीं जानता कभी कभार खुदा की बंदी इसकी हिदायत की दुआ करते करते तहज्जुद के सजदे में सो जाया करती थी। आंखों में आंसू भर आए। वो इस सितमगर को नहीं बता सकती थी कि इसका पहला इंतखाब हमेशा से वही रहा है। बस वक्त व हालात ने इसे मजबूर कर दिया था दूसरी सिम्त कदम बढ़ाने के लिए। इतना बुरा भी नहीं हूँ मैं कि तुम रोने बैठ जाओ मेरे निकाह के प्रपोज़ल पर।
इस हसीन दिलरुबा के आँसू वो सितमगर समझने से कासिर था, इसलिए झिनझिलाते हुए बोला। उसे बहुत नागवार गुजर रहा था रामीन को अपने प्रपोजल पर रोता हुआ देखना। मैं रो नहीं रही। वो अपने आँसू साफ करते हुए बोली। अंधा नहीं हूँ मैं, देख रहा दिख रहा है मुझे। जवाब देने की ज़हमत नहीं करना। मुझे अंदाज़ा नहीं था तुम मेरे प्रपोजल पर रोना ही शुरू कर दोगी। रामीन को खफगी भरी निगाह से देख वो मुँह बसोर कर कहने लगा। रामीन के आँसू इसके दिल में आग बरसा रहे थे। मैंने इनकार नहीं किया। वो तेज़ी से बोली। तुमने हाँ भी नहीं कहा, ऊपर से रो रो कर दिखा रही हो। वो खासा जताते हुए बोला। हाँ, मैं निकाह के लिए तैयार हूँ। उसने आहिस्तगी से नज़रें झुकाए जवाब दिया। वो हाँ करते वक्त कहाँ जानती थी कि ज़ावियार कादियानी फ़िरके से ताल्लुक़ रखता है। सोच लो अच्छी तरह, मैं नहीं चाहता कि लास्ट मोमेंट पर कोई ड्रामा करो तुम। वो दोबारा अपने फैसले पर नज़रसानी करने की दावत दे रहा था, क्योंकि इसके कानों में रामीन के जुमले अभी भी गूंज रहे थे। डॉक्टर, आप मेरा आखिरी इंतखाब भी नहीं हो सकते, जो इसके दिल को जलाकर खाक कर रहे थे। मैं ऐसा क्यों करूँगी? वो मासूमियत चेहरे पर सजाए इस्तिफसार करने लगी। जवाब में वो बहुत कुछ बोलना चाहता था, मुकाबिल को जलाना चाहता था, जितना वो जल रहा था इसके आँसू देखकर, मगर फिर होठों को मजबूती से भींच लिया, क्योंकि ये ख्याल आ गया था कि इसकी तबीयत ठीक नहीं। डॉक्टर इसकी धीमी आवाज़ पर वो लेटे लेटे रुका। अब क्या? वो अबरू उचका कर इसकी जानिब देख इस्तिफसार करने लगा। मुझे दुपट्टा मिलेगा? नमाज का वक्त हो गया है। रामीन सफ़ेद रंग के कुर्ते शलवार में मलबूस थी। इसने खुद को गर्दन तक कंबल में ढका हुआ था, मगर नमाज पढ़ने के लिए इसे एक दुपट्टा दरकार था। दुपट्टा? ज़ावियार परेशान होते हुए इधर उधर देखने लगा, ये सोचते हुए कि इतनी रात को वो दुपट्टा कहाँ से लाए। और एक पोनी भी, बाल बांधने हैं। उसने अपनी खुली आबशार को हाथों में पोनी की तरह कैद करते हुए कहा। पोनी? वो अब सर खुजाने लगा। वेट, मैं भाभी से पूछता हूँ। मगर वो पहले कहते हुए खड़ा हुआ, फिर किसी ख्याल के आने पर दोबारा बैठ गया। क्या? रामीन हाथों से बालों को पोनी की तरह पकड़े बैठी थी। इतनी रात को इन्हें तंग करना ठीक नहीं। ज़ावियार के जवाब पर। तो अब मैं नमाज कैसे पढ़ूं? वो परेशान होकर बोली। एक मिनट। वो कहता हुआ अलमारी की जानिब बढ़ा। इससे काम चल जाएगा? उसने अपनी एक सफ़ेद शॉल निकाल कर रामीन को दिखाते हुए पूछा। चल जाएगा। वो तेज़ी से इस्बात में सर हिलाते हुए बोली। और पोनी या कोई कैचर हो आपके पास? मैं लड़की नहीं हूँ और ना ही तुमसे पहले इस कमरे में कोई लड़की आई है। मैं सुबह भाभी से ला दूंगा तुम्हें, अभी किसी तरह मैनेज कर लो। ज़ावियार ने काफ़ी लचकदार अंदाज में जवाब दिया। रामीन ने इसका जवाब सुनते ही बालों का जूड़ा बना लिया। वज़ू की नीयत से जब वो खड़ी होने लगी तो इसे महसूस हुआ जैसे इसके पाँवों में जान ही ना हो, वो काम ही नहीं कर रहे थे। मुसलसल एक जगह लेटे रहने की वजह से इसके जिस्म के अज़ा अकड़ गए थे। मुझसे खड़ा नहीं हुआ जा रहा, मेरी कमर में भी बहुत दर्द हो रहा है। बेड से उठते ही इसकी कमर में भी बहुत तेज़ दर्द होना शुरू हो गया था। वो वापस बेड पर बैठ गई थी। इससे पहले कि रामी इससे
इनको भगा दिया।
इससे पहले कि ज़मीन पर गिरती। वज़ू मैं करवा देता हूँ। ज़ावियार उसके लिए वज़ू का पानी लेने चला गया था। कुछ देर बाद जब वो लौटा तो उसके हाथ में एक मग्गा, एक छोटी बाल्टी जो पानी से भरी थी और दूसरे हाथ में एक टब था। टब उसने बेड के पास लगा दिया। मैं वज़ू खुद कर लूँगी, आप बस मग्गा और बाल्टी मेरे पास रख दें। रामीन के कहने पर इसने पानी की बाल्टी उसके पास नीचे रख दी और मग्गा इसकी जानिब बढ़ा दिया। और किसी चीज़ की ज़रूरत है? इसके पूछने पर वो असबात में सर हिलाते हुए जाए नमाज जाए नमाज हम्म वेट, तुम जब तक वज़ू करो मैं ड्राइंग रूम से लाता हूँ, वहाँ डैड अक्सर नमाज पढ़ते हैं। ज़ावियार जाए नमाज लेने की नीयत से बाहर की जानिब बढ़ा। रामीन के हाथों की नसों में भी बहुत खिंचाव हो रहा था, मगर इसने हिम्मत करके मुकम्मल वज़ू किया। ज़ावियार जब कमरे में दाखिल दाखिल हुआ तो वो वज़ू के आखिरी मराहिल पर थी। ज़ावियार ने इस हसीन गुड़िया को अपने नाजुक पाँव का वज़ू करते देखा। बहुत सालों बाद आज इस दुश्मन जां के संग मरमर से तराशे हुए खूबसूरत पाँव पर नज़र गई। जैसे कोई प्यासा पानी को देखता है, वैसे वो रामीन को तक रहा था। आप जाए नमाज ले आए। इसकी आवाज़ पर ज़ावियार इस हुस्न मुजस्सिम के सरापे के तिलसम से बाहर आया था। उफ़, क्यों ये मेरी जान लेने पर तुली रहती है? वो जाए नमाज इसकी जानिब बढ़ाते हुए मुँह ही मुँह में बड़बड़ाया। रामीन इसका कहा जुमला सुन नहीं सकी थी। शुक्रिया डॉक्टर। वो मुस्कुराते हुए शुक्रिया अदा करने लगी। बीमारी के सबब इसकी आंखों के नीचे काले काले हल्के नुमाया नजर आ रहे थे। वो बहुत कमज़ोर हो गई थी। जाए नमाज बिछा देंगे? ज़ावियार बाल्टी वगैरह रख कर आया तो इसकी निगाहों को अपना मुंतज़िर देख इसके पास रुक कर अबरू उचका कर इशारे से काम पूछने लगा। रामीन ने नहायत लचकदार अंदाज में सवाल किया। जी, बिल्कुल बिछा देंगे। उसकी लचकदार आवाज़ ज़ावियार को महसूस करा चुकी थी कि वो शर्मसार हो रही है उससे अपने काम करवाने पर। उसकी शर्मसारी दूर करने की नीयत से मुस्कुरा कर जवाब देते हुए जाए नमाज बिछाने लगा। वो बिल्कुल आराम से बेड से उतर कर जाए नमाज पर आकर बैठी। मजबूरी के तहत इसने नमाज बैठ कर अदा की। ज़ावियार सोफे पर लेटे लेटे इसे नमाज पढ़ता देखता रहा। न जाने कौन सा ऐसा चार्म था इस लड़की के पास कि ज़ावियार ना चाहते हुए भी अपनी नज़रें इसके पुरनूर चेहरे से हटा नहीं पा रहा था। रामीन ने सलाम फेरते वक्त जब इसकी सिमत मुँह किया तो ज़ावियार ने फ़ौरन आंखें बंद कर लीं। नमाज पढ़ने के बाद ज़ावियार इसे रोता हुआ देखने लगा। वो मुसलसल रोए जा रही थी। इसके मोती जैसे आंसू ज़ावियार बहते हुए देखता रहा। वो कब इसे देखते देखते सो गया इसे खबर ही ना हुई। जब आंख खुली तो अपने सामने हर रोज़ की तरह बेड पर सोता हुआ पाया। अच्छा लगता था आंख खुलते ही सबसे पहले इस हुस्न मुजस्सिम को देखना। ये देख चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर आई कि इसने अपने सर को दुपट्टे से कवर कर लिया है। अब अगला सीन। दरवाज़ा नॉक करके आया करें। ज़ावियार तेज़ी से कमरे में दाखिल होकर अलमारी की जानिब बढ़ गया। जब वो सामान रखकर पलटा तो रामीन इसे टोकने लगी।
मुझे अपने कमरे में नॉक करके दाखिल होने की आदत नहीं है। वो लापरवाही से कहते हुए सोफे की जानिब बढ़ गया। मगर तब मैं नहीं रहती थी इस कमरे में। वो दोनों हाथ फोल्ड करते हुए इसके वजूद को घूरते हुए बोली। तुम सो रही होती हो, तुम्हारा ही ख्याल करता हूँ। लैपटॉप पर नजरें जमाए वो चिढ़ते हुए जवाबदा हुआ। मेरे डॉक्यूमेंट्स का क्या हुआ? रामीन के सवाल पर इसके हाथ टाइपिंग करते करते रुके। एक लम्हे के लिए वो जैसे सोच में पड़ गया था। फिर इसकी जानिब देख निहायत इत्मीनान से जवाबदा हुआ। जूलिया को मिल नहीं रहे। वो नहीं जानता इसने मुकाबिल से झूठ क्यों कहा, क्यों नहीं बताया कि अभी अभी इसी के डॉक्यूमेंट्स अलमारी में रख कर आया है। दिल में जैसे कोई खौफ था। डॉक्यूमेंट्स की फ़िक्र मत करो, हमारा निकाह होते ही तुम्हारे घर वाले तुम्हें हाथ भी नहीं लगा सकते और ना ही मेरे घर वाले कुछ कह सकते हैं। तुम आराम से रह सकोगी। चाहो तो दूसरे कमरे में भी शिफ्ट हो जाना, मुझे कोई मसला नहीं होगा। ज़ावियार को यकीन था कि हदीद रामीन को तो घर से निकाल सकता है, मगर ज़ावियार की बीवी को नहीं। कल निकाह है हमारा। मैंने भाभी से कह दिया है, वो तुम्हारे लिए कपड़े और ज्वेलरी लाकर दे देंगी। कुछ देर की खामोशी के बाद ज़ावियार ने इसे देखते हुए कहा, जो खिड़की के पास खड़ी बाहर के नज़ारों में खोई हुई नज़र आ रही थी। कल? ये तो बहुत जल्दी है। वो हैरान होकर इसकी जानिब देखते हुए हल्का सा एहतजाज करने लगी। तुम क्या चाहती हो, तुम्हारे घर वाले आकर मुझ पर केस कर दें? वो आईब्रो उचका कर बिगड़ते हुए बोला। वो केस नहीं कर सकते, मैं बच्ची नहीं हूँ। मैं अपनी मर्ज़ी से आपके साथ रह रही हूँ। मैं पुलिस को भी यही बयान दूंगी। वो रामीन को कैसे समझाता कि बात सिर्फ इसके घर वालों की मुखालफत की नहीं। इसका मतलब तुम निकाह नहीं करोगी मुझसे? वो लैपटॉप बंद करते हुए इसकी जानिब देख खफगी से इस्तफसार करने लगा। ओह हाँ, मैं भूल गया, मिस रामीन तो अपने सर में इंटरेस्टेड हैं। रामीन कुछ कहती इससे कबल ही वो जल कर तंज़िया गोया हुआ। ऐसा कुछ नहीं है डॉक्टर। बस मेरा दिल अजीब सी कैफियत में है। ऐसा लग रहा है जैसे कुछ गलत हो। वो अपनी दिली कैफियत बयान करने लगी। कुछ गलत था, मगर क्या, वो नहीं जानती। मगर अपने दिल को अजीब सी कश्मकश में मुब्तला पा रही थी। तुम निकाह करने के लिए रजामंद हो या नहीं, फ़क़त इतना जवाब दो। वो संजीदगी से इस्तफसार करने लगा। हाँ, मैं तैयार हूँ। वो धीमे से नजरें झुकाए जवाबदा हुई। भागने का इरादा हो तो पहले ही बता दो। आखिरी मोमेंट पर मेरा कोई ड्रामा मैं कोई ड्रामा नहीं चाहता। तुम्हारी रजामंदी के बाद ही। वो अभी बोल ही रहा था कि रामीन तेज़ी से बीच में बोली। आपको क्यों लगता है मैं भाग जाऊंगी? मैंने कहा ना मैं तैयार हूँ निकाह के लिए। किसी भी रिश्ते की पहली बुनियाद ट्रस्ट होता है और डॉक्टर आप मुझ पर बिल्कुल ट्रस्ट नहीं करते। इसने आखिरी जुमला शिकवतन अदा किया। ट्रस्ट की बात तुम ना ही करो तो बेहतर है। मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड था जब पाकिस्तान आया था। तुमने क्या किया था मेरे साथ, मुझे आज भी अच्छी तरह याद है। वो दांत पीसते हुए गोया हुआ। इसकी आंखें गुस्सा छलका रही थीं। हम पुरानी बातें ना ही करें तो बेहतर है, वरना ये निकाह कल तो क्या पूरी ज़िंदगी नहीं हो सकेगा। इस दिन की याद रामीन को भी आग बगोला।
इस दिन की याद रामीन को भी आग बगोला कर गई थी। वो गुस्से से उसे घूरते हुए बोली। हेलो। वो दोनों अभी बहस कर ही रहे थे कि ज़ावियार की गर्लफ्रेंड की कॉल आई। ज़ावियार ने बेज़ारी से कॉल रिसीव करते हुए कहा। क्या हुआ बेबी? मूड ऑफ है क्या? ज़ावियार का बेज़ारी वाला रवैया उसकी गर्लफ्रेंड ने महसूस कर लिया था। नहीं। ज़ावियार एक गहरा सांस हवा में खारिज करते हुए अपने मूड को खुशगवार बनाने की कोशिश करने लगा। कैसे याद कर लिया आज मुझे? ज़ावियार ने नहायत मोहतात अंदाज में गुफ्तगू करना चाही ताकि रामीन को खबर ना हो सके कि वो इस वक्त अपनी गर्लफ्रेंड से बात कर रहा है। साथ साथ इसकी निगाह रामीन पर ही टिकी थी जो कॉल आते ही मुंह बसोर कर बहस कर को दरमियान में छोड़ वापस खिड़की की जानिब बढ़ने लगी। मैं तो रोज़ याद करती हूँ डियर, तुम ही हो जो इतने दिन से इग्नोर कर रहे हो मुझे। हम्म, तुम्हें पता है बारिश हो रही है और मेरा दिल बहुत उदास हो रहा है। उसके कहते ही ज़ावियार ने रामीन को देखा। वो खिड़की से मुस्कुराते हुए बाहर की जानिब हाथ बढ़ा रही थी। बारिश की बूंदें इसके हाथ को भिगो रही थीं जिन्हें देखकर इसका चेहरा खिल उठा था। हाँ, अभी अभी स्टार्ट हुई है बारिश। मगर उदास होने की वजह? वो नासमझी से इस्तफ़सार करने लगा। ज़ावियार का पूरा ज़हन रामीन की जानिब था। यही वजह थी कि इसकी गर्लफ्रेंड का मुफ़ाहिमाना अंदाज में दिया हुआ इशारा वो समझ नहीं सका। ओ डियर, मैं मिस कर रही हूँ तुम्हें। प्लीज़ या तो मेरे घर आ जाओ या फिर किसी होटल में मिलते हैं। इसकी बात सुनते ही ज़ावियार मुस्कुरा दिया। हेलो हेलो। ज़ावियार दानिस्ता तौर पर हेलो हेलो करने लगा। हेलो ज़ावियार, मुझे आवाज़ आ रही है। मुकाबिल तेज़ी से बोली। हेलो हेलो, आवाज़ नहीं आ रही, शायद सिग्नल का प्रॉब्लम है। बाद में बात करते हैं, ओके? वो दानिस्ता तौर पर सेल को कान पर लगाए चीख चीख कर बोलने लगा जैसे वाकई आवाज़ नहीं आ रही हो और यही अदाकारी करते हुए कॉल काट दी। वो मुस्कुराते हुए रामीन के वजूद को दीवानों की तरह तकता हुआ खिड़की के दूसरे कॉर्नर पर आकर खड़ा हो गया। रामीन इसकी निगाहों से लाइल्म बारिश देखने में मगन थी। इसके चेहरे पर एक दिल चुरा लेने वाली मुस्कान रक़्सां थी। वो हुस्न मुजस्सिम कोई बड़ी फुर्सत से तक रहा था। आंखों के दरमियान वो अब इस तरह थी कि ख्वाबों को भी जगह ना मिले। अपनी गर्लफ्रेंड की मिली हुई।